Hey everyone, I am Himanshi and welcome to learn with Finology. क्योंकि साल शुरू हो चुका है और पहला महीना खत्म भी हो चुका है, इसलिए आज हम देखने जा रहे हैं the January monthly affairs of 2023। पिछले महीने मैंने आपसे पूछा था कि आपके लिए सबसे डिफिकल्ट पार्ट कौन सा होता है इतनी सारी कैटेगरीज में से। अब क्योंकि आप सभी ने मुझे बहुत सारी कैटेगरीज बताई, इसलिए आज के इस Video के एंड में मैंने कुछ टिप्स ऐड किए हैं जो आपके लिए शायद बेनिफिशियल हो सकते हैं इतनी सारी न्यूज़ को याद रखने में। तो Video को अंत तक जरूर देखिएगा। शुरुआत करें सबसे पहली कैटेगरी की, जो कि है Appointments की। तो प्रेसिडेंट ऑफ चेक रिपब्लिक अपॉइंट हुए हैं पेत्रे पावेल, जो रिप्लेस करने जा रहे हैं मिलोस जेमान को। इसी तरह प्राइम मिनिस्टर ऑफ गैबॉन अब है एलन क्लोदे बिल। इसके अलावा ब्राजील के नए प्रेसिडेंट अब बन चुके हैं इनाशियो लूला दे सिल्वा, जिन्होंने डिफीट किया है जेर बोल्सोनारो को। अब ब्राजील की ही बात हो रही है तो यहाँ के first minister of indigenous people appoint हुई है सोनिया ग्वाजाजारा। अमूल के नए चेयरमैन है शर्मल भाई बी पटेल। और यूएसए की सुप्रीम कोर्ट की पहली फीमेल सिख जज एक इंडियन ओरिजिन पर्सन है, यह है मनप्रीत मोनिका सिंह। National news की अगली कैटेगरी के साथ सबसे पहले हम कुछ फर्स्ट फीमेल ऑफिसर्स के बारे में देख लेते हैं जो न्यूज़ में रही। फॉर एग्जाम्पल सियाचिन ग्लेशियर के बारे में, जिसे highest battlefield of the world माना जाता है। अब यहाँ अब तक कोई भी फीमेल ऑफिसर डिप्लॉय नहीं की गई थी, पर अब होने वाली है, ये है कैप्टन शिवा चौहान। फिर बात करें बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, जिसका काम ही यही है कि हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स और हमारी फ्रेंडली नेबरिंग नेशंस में रोड्स का नेटवर्क को बिल्ड करें और उसे मेंटेन करें। अब यहाँ जो डिप्लॉय होने वाली फीमेल ऑफिसर है वो है कैप्टन सुरभि जाखमोला। अब आगे आपको मुझे बताना है कि इंडिया की first female combat fighter pilot कौन सी थी। सही जवाब है अवनी चतुर्वेदी। अब ये फिर से न्यूज में रही है क्योंकि ये अब पहली फीमेल पायलट बनने जा रही है जो सुखोई फाइटर पायलट जेट को फ्लाई करे। फिर इसी महीने उत्तराखंड का एक टेम्पल टाउन जोशीमठ काफी ज्यादा न्यूज में था। यहाँ मेजरली इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की वजह से जो जमीन थी वो धंस गई है और इसी वजह से इसे लैंड सब्सिडेंस जोन डिक्लेयर कर दिया गया। इस जोन के डिक्लेरेशन से हमें यह समझ में आता है कि जमीन धंस चुकी है और उस वजह से इसकी बिल्डिंग्स, रोड्स और घरों में ढेर सारी जगहों पे क्रैक्स देखने मिली। अगर आप जानना चाहते हैं जोशीमठ के सिंकिंग के बारे में तो आप हमारे इस Video को देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें डीमोनेटाइजेशन के बारे में, जिसे 2016 में अनाउंस किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसमें 500 और 1000 के नोट्स को डीमोनेटाइज कर दिया गया था। अब गवर्नमेंट के इस डिसीजन को रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया है। फिर बात करें इसरो के कुछ मिशंस के बारे में, फॉर एग्जाम्पल आदित्य एल वन। आपको मुझे अब बताना है कि आदित्य एल वन जो कि इसरो का एक मिशन है, इसमें आदित्य का मतलब क्या है। सही जवाब है सन, और इसलिए ये आदित्य एल वन सन की तरफ हमारा एक मिशन होने वाला है क्योंकि इसके थ्रू हम सन का जो आउटर मोस्ट लेयर है कोरोना, उसे स्टडी करने जा रहे हैं।
अब न्यूज़ ये है कि इसे अनाउंस किया गया है कि जून टू जुलाई के अराउंड इसे लॉन्च कर दिया जाएगा। इंडियन नेवी ने अब तक चार स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन को इंडक्ट कर लिया था, कमीशन कर लिया था। ये था कलवरी, खांदेरी, करंज और वेला। पर अब फाइनली अपना फिफ्थ कलवरी क्लास सबमरीन भी इंडक्ट कर लिया है। यह है वागीर, जिसे बनाया गया है मजगो डॉक मुंबई में, और ये इंडिया के जो मैरिटाइम इंटरेस्ट है उसे और बेहतर बनाने वाला है। आगे देखें एनसीईआरटी के पहले नेशनल असेसमेंट रेगुलेटर के बारे में, जो कि होने वाला है परख। इसका फुल फॉर्म है the performance assessment review and analysis of knowledge for holistic development. अब इसके थ्रू क्या होगा कि जितने भी स्कूल बोर्ड्स हैं उन सब के लिए नॉर्म्स, स्टैंडर्ड्स और गाइडलाइंस को इनैक्ट किया जाएगा, जिसके थ्रू स्टूडेंट का असेसमेंट और उनका इवैल्यूएशन और बेहतर तरीके से हो सके। और ये लार्ज स्केल असेसमेंट जैसे कि नेशनल अचीवमेंट सर्वे भी कंडक्ट करेगा। अब कुछ इंडिया के फर्स्ट देख लेते हैं जो इस महीने हुए, इन्हें वन लाइनर के फॉर्मेट में, जैसे कि इंडिया का पहला centre of excellence in online gaming होने जा रहा है शिलोंग में। केरला बना इंडिया का first fully digital banking state. वहीं इंडिया की पहली green solar panel factory Rudrapur Uttarakhand में। इंडिया का पहला फॉर्मूला ई वर्ल्ड चैंपियनशिप होने जा रहा है, वो भी हैदराबाद में। इसके बाद सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया का पहला पाम लीफ मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम ये इनॉग्रेट किया गया केरला में। इंडिया का पहला अंडर वाटर मेट्रो ये east west metro corridor project होने वाला है कोलकाता का। एंड लास्टली इंडिया का पहला कोल गैसिफिकेशन फर्टिलाइजर प्लांट ये होगा तालचेर फर्टिलाइजर प्लांट ओडिशा का। अब क्योंकि आप वीडियो यहाँ तक देख चुके हैं इसलिए मैं अज्यूम कर रही हूँ कि आपको ऐसे वीडियो लेक्चर्स बहुत पसंद है। That's why we have something to be more excited about, because we are coming up with a new subject based course जहाँ पे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साइंस ऐसे सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो कोर्सेज हैं along with assessment as well. ये सब कुछ आपको एक कोर्स के अंदर मिलेगा। So how many of you are interested and excited to be enrolling in this course? Let me know in the comment section below. अगली कैटेगरी है international news की। सबसे पहले बात करें यूरोपियन स्पेस एजेंसी के जूस मिशन के बारे में। इसका फुल फॉर्म है जुपिटर्स आईसी मून एक्सप्लोरर, जो कि ईएसए का अगला वेंचर होने वाला है सोलर सिस्टम को एक्सप्लोर करने के लिए। अब इस मिशन के थ्रू ये जुपिटर को स्टडी करेगा along with its three moons as well, जो कि होगा अपनी आठ साल की जर्नी के लिए। आगे बात करें नासा के जियोटेल मिशन के बारे में, जिसे 1992 में लॉन्च किया गया था। इसका काम ये था कि अर्थ का जो मैग्नेटोस्फेयर है और जो बबल है, मैग्नेटिक बबल, उसे स्टडी करे और उससे रिलेटेड डेटा प्रोवाइड करे। इसका स्लेटेड टाइम तो चार साल था, पर ये खींचा गया कम से कम तीस साल तक। And now after thirty years it has finally signed off. Next is about chat GPT, जिसे गेम चेंजर एआई बॉट बताया जा रहा है क्योंकि इसका की फीचर है कॉन्वर्सेशन, यानी कि इस चैट बॉट से जब आप बात करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा किसी आप इंसान से बात कर रहे हैं। इसे बनाया गया है ओपन एआई के द्वारा और अभी रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ने करीब दस बिलियन डॉलर्स इसमें इन्वेस्ट करने का अनाउंसमेंट किया है और इसी वजह से ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ऐसा भी स्पेकुलेट किया जा रहा है कि ऐसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से बहुत सारी जॉब्स भी खतरे में आ सकती है। तो अगर आप इसके बारे में और जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को देख सकते हैं। फिर बात करें एलॉन मस्क के बारे में, who is one of the richest person in the world और जो कई ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं because of n number of reasons.
पर इस बार ये न्यूज़ में इसलिए थे क्योंकि रिसेंटली इनकी कंपनी टेस्ला के ईवी मार्केट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ने की वजह से जो शेयर प्राइसेस हैं वो ड्रास्टिकली गिर गए अराउंड 65%। और इसी वजह से एलॉन मस्क की जो नेटवर्थ है वो एक बार में 200 बिलियन घट गई और इसके चक्कर में ये पहले इंसान बने जिन्होंने 200 बिलियन एक साथ गंवाए हो। तो अगर आप इनके बारे में और जानकारी चाहते हैं तो हमारे इस Video को देख सकते हैं। अगर आप इस Monthly affairs को एक साथ देखना चाहते हैं और एक साथ बाकी रेफर्ड Video को देखना चाहते हैं then check out the pin comment below, जहां मैं इन सारे वीडियोस का लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। फिर आपको जॉइंट एक्सरसाइजेस एक साथ देख लेते हैं। यहाँ आपको गेस करना है कि ये एक्सरसाइज किस कंट्री के साथ है। सबसे पहले वीर गार्जियन, ये एक जॉइंट एक्सरसाइज है इंडिया और जापान की। वरुणा एक्सरसाइज, ये एक नेवल एक्सरसाइज है इंडिया और फ्रांस की। फिर पहली एक ऐसी एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है साइक्लोन वन, ये एक जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है इंडिया और इजिप्ट की। आगे बढ़ते हैं विद sports कैटेगरी। अब यहाँ मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगी जिसके अगर आपको जवाब नहीं भी आते हैं तभी भी एक वाइल्ड गेस तो करना ही है। सबसे पहला सवाल है about the first women cricket player जिनका एक स्टैच्यू बनाया गया है, वो भी ऑस्ट्रेलिया में। सही जवाब है बेलिंडा क्लार्क। इनका जो स्टैच्यू है वो अनवील किया गया सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के बाहर। अगला सवाल है about the ICC women's T twenty under nineteen world cup के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आप बताइए कि इस बार के विनर कौन थे। सही जवाब है इंडिया। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये पहली बार है कि वुमेन क्रिकेट ने एक आईसीसी की ट्रॉफी जीती है, वो भी हमने जीती है, इसमें सेकेंड या थर्ड नहीं आए हैं। हमने यहाँ डिफीट किया इंग्लैंड को और ये इवेंट हुआ था साउथ अफ्रीका में। अब यूजुअली हम मेन क्रिकेट को बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट तो करते ही हैं, पर इसी तरह हमें वुमेन क्रिकेट को भी सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है क्योंकि ये बहुत बड़ी विन है हमारे लिए। यहाँ प्लेयर ऑफ द सीरीज दिया गया ग्रेस स्क्रिवेंस को, most run to Shweta Sehrawat, most wicket to Maggie Clark. इसी तरह एक और बड़ा इवेंट हुआ हॉकी वर्ल्ड कप, ये हुआ इंडिया के ओडिशा में। यहाँ जो चैंपियन टीम थी वो थी जर्मनी, रनर अप थी बेल्जियम और थर्ड रैंक पाया गया नीदरलैंड के द्वारा। इस नीदरलैंड ने बहुत बड़ा एक रिकॉर्ड सेट किया क्योंकि इन्होंने अपनी डिफीटिंग टीम चिली को सबसे बड़े मार्जिन से हराया था, ये था 14-0। यहाँ इंडिया का रैंक रहा नाइन्थ, जहां टॉप स्कोरर थे Jeremy Hayward, best player Nicholas Whelan and best goal player Vincent Manash. Next is about national square championship जो कि एक मार्शल आर्ट है। अब ये जो इवेंट है वो हुआ जम्मू में, जहां फलक मुमताज जम्मू कश्मीर की ही, इन्होंने यहाँ गोल्ड मेडल जीता। ये 11 साल की बच्ची है। ओवरऑल बात करें तो जम्मू कश्मीर ने ही ओवरऑल मेडल टैली ने भी फर्स्ट प्लेस हासिल की, आंध्र प्रदेश ने सेकंड और उड़ीसा ने थर्ड। अगर चैंपियन टाइटल की बात करें तो senior women category, junior women category और सीनियर मेंस कैटेगरी में ये सभी विनर्स रहे। Then about India 78th and 79th grand master जो कि अब है कौस्तव चैटर्जी एंड प्रणेश एम।
एंड लास्टली बात करें वर्ल्ड चेस ब्लिट्स चैंपियनशिप के बारे में। यह इवेंट हुआ कजाकिस्तान में। ये इवेंट इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इंडिया ने पहली बार यहाँ सिल्वर मेडल जीता है। ये जीता गया के हम्पी के द्वारा। के हम्पी सेकंड इंडियन है जिन्होंने ये मेडल जीता, क्योंकि इसके पहले विश्वनाथन आनंद जी ने हमारे लिए ये मेडल जीता था। Next is about the reports, indexes and ranking. मैं अगर आपसे पूछूं कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स कौन से डोमेन के बारे में इंडेक्स रिलीज करता है, तो सही जवाब होगा पोटेंशियल मिलिट्री स्ट्रेंथ के बारे में। तो देखिए इसके अंदर आपकी कंट्री की logistic capability, man power, air power, land forces, natural resources, इन सारी चीज़ों को देखा जाता है और फिर इस इंडेक्स को रिलीज किया जाता है। टॉप थ्री कंट्रीज रही यूएसए, रशिया और China. But guess what, fourth ranking country कौन सी थी? ये थी इंडिया। अगली रिपोर्ट शायद आप लोगों के लिए काफी इंटरेस्टिंग हो सकती है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा मोबाइल गेमर्स कौन सी स्टेट में है, इस रिपोर्ट के थ्रू हमें ये पता चला है। रिपोर्ट है इंडिया मोबाइल गेमिंग रिपोर्ट। इसे रिलीज किया गया है मोबाइल प्रीमियर लीग के द्वारा। सबसे ज्यादा मोबाइल गेमर्स हैं उत्तर प्रदेश में, followed by Maharashtra, Rajasthan, Bihar and West Bengal. One of the most popular games है ludo, snakes and ladder, carrom, यही सारे गेम्स हैं। आज की डेट में इंडियन गेमिंग मार्केट 2.6 बिलियन पर है, पर आगे चल के 8.6 बिलियन तक हो सकता है। फिर देखें हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के बारे में, जिसके बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, और ये हमें जो बेस्ट परफॉर्मिंग पासपोर्ट्स हैं उसके बारे में बताता है। तो अब भी जापान ने अपना टॉप स्पॉट रिटेन किया है, जिसके थ्रू आप 193 ग्लोबल डेस्टिनेशंस पे वीजा फ्री एंट्री पा सकते हैं। This is followed by Singapore and South Korea. India का इस बार रैंक रहा एटी फिफ्थ। इस इंडेक्स के लिए हम इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का डेटा इस्तेमाल करते हैं। देन बात करें टॉप परफॉर्मिंग ग्लोबल एयरपोर्ट के बारे में, यानी कि सबसे अच्छे वेल परफॉर्मिंग एयरपोर्ट्स के बारे में। ये डेटा दिया गया है, ये स्टडी दी गई है सीरियम एविएशन एनालिटिक्स के द्वारा। अब आपको क्या लगता है कि क्या टॉप थ्री में कोई इंडियन एयरपोर्ट का नाम होगा? तो देखिए फर्स्ट जो है ये टोक्यो से है हनेडा एयरपोर्ट, पर दूसरा जो है ये केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है फ्रॉम बैंगलोर इंडिया। थर्ड है Salt Lake City International Airport Utah USA. India से टॉप टेन में केम्पेगौड़ा सेकंड में है और सेवेंथ में है इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। यूरोप और यूके से कोई भी एयरपोर्ट टॉप परफॉर्मिंग लिस्ट में नहीं है। Then we move forward to the awards का कैटेगरी। सबसे पहले the most distinguished scientist of the year, ये वो है जिन्हें इंडियन अचीवर्स अवार्ड भी दिया गया और ये वो है जिनके पास अब करीब 69 पेटेंट्स भी है। ये अवार्ड दिया गया टू आर विष्णु प्रसाद। ये अवार्ड उन लोगों को दिया जाता है जो आउटस्टैंडिंग कॉन्ट्रीब्यूशंस देते हैं to culture, science, sports and innovation. फिर बात करें यूनाइटेड नेशंस के मेडल फॉर एग्जाम्पलरी सर्विस के लिए, तो ये जो मेडल है ये दिया जाता है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा उन लोगों को जो आउटस्टैंडिंग सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो ये इस बार दिया गया है इंडियन पीस कीपिंग फोर्स को, जो एक मिशन है साउथ सुडान के लिए, यानी कि करीब 1000 इंडियन पीस कीपर्स को ये अवार्ड दिया गया है। ये एक बहुत ही प्रेस्टीजियस अवार्ड है जिसकी शुरुआत 1948 में हुई थी।
फिर बात करें सेवेंटी फर्स्ट मिस यूनिवर्स के बारे में, तो ये इस बार जीता गया यूनाइटेड स्टेट्स की कैंडिडेट बॉनी गैब्रियल के द्वारा। इस बार ये इवेंट हुआ था न्यू ऑरलियंस मेक्सिको में और ये अवार्ड उन्हें प्रेजेंट किया गया इंडिया की हरनाज कौर संधू के द्वारा। सेकेंड रनर अप रही मिस डोमिनिकन। अब इसकी बात हो ही रही है तो आप मुझे ये बताइए कि अब तक कितनी इंडियंस मिस यूनिवर्स बन चुकी है? सही जवाब है 3। अगला about the Golden Globe award, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ये इवेंट होता है अमेरिकन टेलीविजन को सेलिब्रेट करने के लिए और इसे चूज किया जाता है हॉलीवुड फॉरेन प्रेस एसोसिएशन के द्वारा। ये हुआ बेवर्ली हिल्स कैलिफोर्निया में। अब ये इसलिए इंपॉर्टेंट है हमारे लिए क्योंकि म्यूजिक कंपोजर एंड कुछ सिंगर्स जिन्होंने नाटू नाटू का सॉन्ग गाया था उन्हें Golden Globe for best original song दिया गया। ये गाना है from the epic drama R R R. कई सारे और भी विनर्स रहे जैसे कि best TV series, performance by an actor, जो सारे यहाँ पे प्रोवाइडेड है। फिर बात करें ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड के बारे में, जो कि एक हाईएस्ट प्रोफेशनल डिस्टिंक्शन अवार्ड है जो दिया जाता है उन लोगों को, उन स्टूडेंट्स को जो हार्वर्ड लॉ स्कूल से पास आउट हुए हैं। इस बार ये दिया गया जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ को और ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है हमारे लिए क्योंकि जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ हमारे करंट सी जे आई भी है। And then lastly World Habitat Award of 2023। ये अवार्ड उन लोगों को दिया जाता है या उन इनिशिएटिव्स को दिया जाता है जो बहुत ज़्यादा इनोवेटिव हो, बहुत आउटस्टैंडिंग हो और बहुत ही रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ और प्रोजेक्ट्स पे और प्रोग्राम्स पे काम कर रहे हो दुनिया भर में। इस बार ये दिया गया इंडिया के और ओडिशा के जागा मिशन को। ये दुनिया का सबसे बड़ा लैंड टिलिंग और स्लम अपग्रेडिंग प्रोग्राम है।
And then let's talk about some books and authors. India's Knowledge Supremacy, The New Dawn, ये लिखी गई डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस के द्वारा, जिसमें इन्होंने इंडिया की जर्नी और उसकी सुप्रीमेसी के बारे में बताया है। Coaching Beyond, My Days with the Indian Cricket Team, ये लिखी गई है आर कौशिक एंड आर श्रीधर के द्वारा, जिसमें इन्होंने अपने 7 साल के कोचिंग टेन्योर के बारे में बताया है। Braving a Viral Storm, India's COVID nineteen vaccine story, तो इसमें वैक्सीन बनाने के दौरान जो डिफिकल्टीज आई उसके बारे में ये किताब लिखी गई है by Ashish Chandorkar and Suraj Sudhir. Irfan Khan, a life in movies, जिसके बारे में हम सभी जानते हैं, उनकी लाइफ के बारे में ये किताब लिखी गई है, रिटन बाय शुभ्रा गुप्ता। फिर एक किताब जिसका नाम है जादू नामा, इसे लिखा गया अरविंद मंडलोई के द्वारा on the veteran writer and lyricist Javed Akhtar ji, जिनकी पूरी स्ट्रगल और लाइफ के बारे में इसमें बताया गया है। प्रिंस हैरी का एक मेमोयर भी रिसेंटली रिलीज हुआ, स्पेयर, जिसमें इनकी फैमिली के साथ क्या रिलेशनशिप रहे उसके बारे में बताया गया है, written with the assistance of American novelist J R Moehringer. Roller Coaster and Affair with Banking, ये लिखी गई है by the journalist Tamal Bandyopadhyay. तो बैंकिंग सेक्टर में क्या स्टोरी होती है और क्या इंडस्ट्री चलती है उसके बारे में ये बुक है। रेवोल्यूशनरीज, ये बुक लिखी गई संजीव सान्याल के द्वारा, जिसमें इंडियन रेवोल्यूशनरीज और उनके कंट्रीब्यूशन और स्ट्रगल के बारे में बताया गया है।
अंबेडकर अ लाइफ, ये लिखी गई है शशि थरूर जी के द्वारा, जिसमें इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से डॉक्टर अंबेडकर की लाइफ के बारे में बताया है। And then lastly breaking barriers, ये लिखी गई है आईएएस ऑफिसर काकी माधवा राव के द्वारा, जिसमें इन्होंने अपनी सर्विस के बारे में, उसके डायनामिक्स और उसके नॉलेज के बारे में शेयर किया है।
अब आ जाते हैं हमारी आखिरी कैटेगरी में, जो कि है इंपॉर्टेंट डेज की। यहाँ बहुत सारे डेज होते हैं, बट मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो डेज हैं उन्हें डिस्कस करती हूँ, जैसे कि वर्ल्ड ब्रेल डे, इसे ऑब्जर्व किया जाता है फोर्थ जनवरी को to celebrate the contribution of Louis Braille. फिर नाइन्थ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, जिसे एनआरआई डे भी कहा जाता है, क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस आए थे। फिर है दस जनवरी को वर्ल्ड हिंदी दिवस। देखिए ये नेशनल हिंदी दिवस नहीं है बल्कि वर्ल्ड हिंदी दिवस है, क्योंकि इसी दिन पहली बार हिंदी बोली गई थी यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में इन 1949। फिर बारह जनवरी को यूथ डे, जिसे स्वामी विवेकानंद जयंती भी कहा जाता है, क्योंकि इस दिन स्वामी विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। Then Indian army day on fifteenth January. Twenty third January को पराक्रम दिवस, जो कि बर्थ एनिवर्सरी होती है नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की। ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को international day of education and national girl child day होता है। Twenty fifth January national voters day, जिससे हम इलेक्शन कमीशन और उससे रिलेटेड वोटिंग के लिए अवेयरनेस फैला सके। वर्ल्ड लेप्रोसी डे, जिसकी इस बार की थीम थी act now and leprosy. Thirtieth January को मार्टियर्स डे या फिर शहीद दिवस मनाया जाता है, ऑब्जर्व किया जाता है, जिससे हम फ्रीडम फाइटर्स के सैक्रिफाइस को ट्रिब्यूट दे सके। इसी दिन डेथ एनिवर्सरी भी होती है गांधी जी की। एक और दिन जो हम भूल रहे हैं वो है छब्बीस जनवरी, जो कि है रिपब्लिक डे, क्योंकि इसी दिन कॉन्स्टिट्यूशन इफेक्ट में आया था, इसलिए हम इसे बहुत ही ज़ोरों शोरों से सेलिब्रेट करते हैं। इस बार के स्पेशल गेस्ट है अब्देल फताह अल सीसी, जो कि इजिप्शियन प्रेसिडेंट हैं। इस बार के जो टैबल्यू है उसमें फर्स्ट प्राइज जीता उत्तराखंड में। इस बार बहुत सारी खास चीज़ें हुई, जैसे कि पहली बार camel contingent of BSF women riders था। इसके अलावा पहली बार ये था कि अग्निवीर भी यहाँ पार्टिसिपेट कर रहे थे। और इस बार सिर्फ made in India weapon system को शोकेस किया गया परेड में। Now that we have concluded all these categories, time for the bonus tips. I have five tips for you. सबसे पहली बात तो ये कि आपको अपने एग्जाम को जानने की ज़रूरत है, क्योंकि यूपीएससी और बैंकिंग दोनों की डिमांड अलग-अलग होती है। तो उसे समझने के लिए आपको सबसे पहले तो आपका सिलेबस देखना है and the previous year question paper, क्योंकि इसे पढ़ने के बाद ही आपको एक लेन मिलता है, आपको समझ मिलती है कि अच्छा मुझे न्यूज़ और बाकी चीज़ों को किस तरीके से पढ़ना है, किस समझ से उसे देखना है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपने आप को ही एग्जामिनर बना लीजिए, यानी कि फॉर एग्जांपल आपको ही एग्जामिनेशन पेपर बनाना है, तो जब भी आप कोई न्यूज़ देखेंगे आप उसमें फ्रेम करना शुरू करेंगे क्वेश्चन कि अच्छा मैं क्वेश्चन पेपर में ऐसा क्वेश्चन सेट करूंगा या करूंगी। इससे क्या होगा कि आप बहुत फोकस पढ़ाई करेंगे और ज़्यादा अच्छे तरीके से और एनालिटिकल तरीके से उस चीज़ को देखेंगे।
तीसरा है चीज़ों को या न्यूज़ को एक क्वेश्चन फॉर्मेट में पढ़ना या फिर समझना। चलिए Video में पीछे चलते हैं, जहां मैंने आपसे पूछा था कि इंडिया में कितनी मिस यूनिवर्स रही थी। आपको जवाब अभी याद होगा, 3। ये इसलिए क्योंकि आपके सामने एक सवाल था, आपने उसका जवाब दिया और अपना दिमाग और अपना वक्त भी इन्वेस्ट किया। इसी वजह से जब भी आप कोई न्यूज़ देखते हैं, क्वेश्चन फ्रेम कर लीजिए, ऑप्शंस फ्रेम कर लीजिए और फिर आपको देखना वो चीज़ 100% याद जरूर होगी। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ब्रह्मास्त्र की तरह काम करने वाला गोल्डन रूल है रिविजन, जो मेजॉरिटी ऑफ द बच्चे नहीं करते हैं। आगे पार्ट पीछे सपाट, क्योंकि पीछे की चीज़ों को आप रिविजिट नहीं करेंगे, दिमाग भूलता चला जाएगा और फिर जब एग्जाम में बैठेंगे आपको याद नहीं होगा। इसलिए जहां आपको लेजी लगता है वहीं पर काम करने की ज़रूरत है। आप मंथली वीकली चीज़ों को बांध लीजिए कि मुझे रिविजन करना ही है। एंड पांचवा है रिलेटिविटी, यानी कि अपनी न्यूज़ को रिलेट करते हुए चलिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर सीजीआई अनाउंस हुए हैं तो पिछले सीजीआई और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी आपको पता होने चाहिए। ऐसे कहानी जब आप बना लेंगे तो आपकी समझ और आपका होलिस्टिक अप्रोच और अच्छे से कंप्लीट होगा। So with that, this is where we finally conclude our session. अगर आपको ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगी then let me know in the comment section below कि क्या हम इन टॉपिक्स पे वीडियोस बना सकते हैं जिनमें टिप्स एंड ट्रिक्स इन्वॉल्व हो। अगर Video अच्छा लगा then hit the like button, do not forget to subscribe to our channel. Till then keep learning and I shall see you in the next one.